पब्लिक टीवी आपकी आवाज अम्रोहा जन्पद में लापरवाह अधिकारियों ने पंचायत उप्चनाव में कोरोना मिर्थ तक सिख्षकों की ड्यूटी लगा देने का मामला सामने आया है बोलिंग पार्टियों की रावानगी के समय जब बोल खोली तो जला प्रशासन हरकत में आया और फजीहत खोने पर ड्यूटी पत्र वापस करा कर अन्य सिख्षकों की ड्यूटी लगाई गई डीमबी के तुरपार्टी ने लापरवाही की बात कबूल की है अमरोहा जनपत के ब्लॉग 663 तरगत आने वाले 4 ग्राम प्रधान पद और 137 ग्राम पल्चाय सदस्यों के पद ही दू उपचुनाव का आज मतदान हो रहा है जिसको निस्पक्ष संपन कराने के लिए प्रशासन ने सिख्षकों की ड्यूटी लगाई थी लेकिन अमरोहा प्रशासन ने ऐसे दो सिख्षकों की भी ड्यूटी लगा दी जिनकी मौत कोरोना ड्यूटी देते समय को चुकी है और अब इस दुनिया में नहीं है मीडिया में खबर आने के बाद अमरोहा के जलादिकारी वीकेतर पाठी ने पूरे मामले में लापरवाही की पुस्टी की है और पूरे मामले में इसे गलती बता कर कहा है कि इस गलती को सुधार लिया गया है और उनके इस्थान पर दूसरे लोगों की ड्यूटी पर भेज जा गया है कि जो ड्यूटी में हमारे कंपर सुची बनती है उसमें उनका नाम रहा है और कोरोना में जानते हैं अभी पतकाल में कई घटनाए हुई है तर ऐसा लगता है कि वो उनके नाम अभी उसमें से कट नहीं पाये थे ऐसी दूटी हुई थी उसको ठीकर लिया गया है और उनके अस्थान पे रूफे लोग लगा गजा गया है और भईस में इस बात का ध्यान रखेंगे लोग अधिकारियों को मैंने पता भी दिया है